तो हेलो दोस्तों, आज की स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का। तो बात करने वाले हैं आज हमने एक सेटअप के बारे में कि सपोर्ट ब्रेक पे, सपोर्ट ब्रेक पे एंट्री कैसे किया था। अब देखो, ऐसा नहीं है कि ये जो अपना ये सिर्फ ये ये जो सपोर्ट होता है ये बेसिक तरीका दोस्तों, राइट, ये बेसिक तरीका है सपोर्ट लेवल का। मैं आपको चार टाइप का सपोर्ट लेवल बता रहा हूँ कि चार टाइप को कौन कौन से सपोर्ट लेवल है जो मार्केट में आपका ब्रेक होने पर आपको अच्छा मूव देते हैं और अच्छा प्रॉफिट होता है उसमें। डिटेल में हर चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। और देखो, प्राइस एक्शन और डेटा रीडिंग में बहुत फर्क होता है कि आप डेटा देके अगर आप ट्रेड करोगे तो उसमें आपको कंफर्मेशन होता है कि सपोर्ट लेवल पे आपको ओपन इंटरेस्ट देखना चाहिए, चेंज ओपन इंटरेस्ट देखना चाहिए, वॉल्यूम देखना चाहिए, राइट, आपको ये पता होता है। लेकिन आप सिर्फ चार्ट देख के अगर आप ट्रेड के लिए प्लान कर रहे हो कि ये सिर्फ आपका ये सपोर्ट लेवल ब्रेकआउट पे ट्रेड कर लें या सपोर्ट लेवल, तो ये कभी ब्रेक होगा, कभी प्रॉफिट होगा, कभी लॉस होगा, समझ में नहीं आएगा, राइट। तो डेटा देख के अगर आप ट्रेड करो तो इसमें पॉसिबिलिटी दोस्तों ज़्यादा रहती है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये चार टाइप का सपोर्ट लेवल पे आप कैसे आप ट्रेड कर सकते हो, कैसे आप प्लान कर सकते हो इन चारों टाइप पे। और ये अलग-अलग तरीका और अलग-अलग तरीका से डेटा भी होता है, तो आपको डिटेल में आपको समझाना, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और वीडियो पसंद तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों जो भी चीज़ें बता रहा हूँ ना, बहुत पावरफुल चीज़ बताने वाला हूँ। आज तक किसी ने इस तरह की चीज़ों को एक्सप्लेन नहीं किया होगा, सब बेसिक तरीका सब लोग बताते हैं, राइट। तो आपको टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे और आपको मिल जाएगा, आप ज्वाइन करके यहाँ पर जो भी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ आज, ये सारे टाइप के ये सारे ट्रेड लाइव मार्केट में हमने यहाँ पर अपडेट किए हैं, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप ज्वाइन करके आप आके यहाँ पर देख भी सकते हैं। ओके दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो जो पहला वाला अपना सपोर्ट लेवल है, जो पहला वाला सपोर्ट है, इसमें देखो क्या होता है कि फॉर एग्जांपल मार्केट में क्या हुआ कि अपना डाउन यानी ओपन यहाँ पर हुआ और कंटिन्यू मार्केट क्या हुआ, डाउन चलना स्टार्ट हुआ, राइट। एंड कोई सपोर्ट लेवल था, किसी स्ट्राइक प्राइस का सपोर्ट लेवल था, मान लेते हैं यहाँ पर आपका फिफ्टी थाउजेंड, आपका फिफ्टी टू थाउजेंड का आपका यहाँ पर सपोर्ट लेवल था और मार्केट क्या हुआ, ब्रेक किया। तो इसका जो डेटा होगा ना टाइप वन का, वो अलग होगा। आप समझ, टाइप वन का डेटा अलग होगा, टाइप टू का डेटा अलग होगा। क्यों ऐसा होगा? क्योंकि मार्केट एक बार सपोर्ट लेने के बाद आके मार्केट रेंज हुआ, तो ये जो रेंज होता है ना, यहाँ पर ऑर्डर जो होते हैं वो इंक्रीज और डिक्रीज होते हैं, ठीक है। वॉल्यूम इंक्रीज होता है, ओपन इंटरेस्ट इंक्रीज होता है। तो उस केस में आपको यहाँ पर पता चलता है कि ये अगर रेंज हुआ है तो क्या मार्केट यहाँ से बुलिश जाएगा या बेरिश जाएगा, ठीक है। तो इस वजह से हम लोग यहाँ पर ये रेंज होने के बाद डेटा अलग हो जाता है और ये डायरेक्ट ब्रेकआउट होता है। ये जो ब्रेकआउट होता है ये डायरेक्ट ब्रेक, क्योंकि ये टॉप से सेल किया जाता है, यानी आपका सप्लाई जो से मार्केट है, ये होता है आपका, आपका एटीएम स्ट्राइक प्राइस कंफर्मेशन, ठीक है। दूसरा जो हमारा ये था एंड तीसरा जो हमारा अगर आप देखोगे तो ये तीसरा कुछ इस टाइप का है, यानी मार्केट की ओपनिंग कुछ यहाँ पर होती है और मार्केट अप डायरेक्शन जाता है, देन उसके बाद मार्केट अगर रेंज होता है, देन उसके बाद मार्केट डाउन होता है। तो इसका जो डेटा होगा वो अलग होगा। तो देख रहे हो आप यहाँ पर सपोर्ट लेवल वही है, मार्केट सपोर्ट से ही ब्रेक कर रही है, लेकिन अलग अलग तरीके से मार्केट ब्रेक कर रही है। तो माय डियर फ्रेंड्स, आपको अलग अलग तरीके का आपको कंफर्मेशन भी पता होना चाहिए। लेकिन जो आप बेसिक तरीके से अगर ट्रेड करोगे टाइप वन वाला, टाइप वन का एकदम बेसिक तरीका है, तो इससे आप इस तरह के ट्रेड को आप कर ही नहीं सकते हो इस वाले डेटा के साथ। तो आपको अलग अलग टाइप के जो होते हैं आपको समझना पड़ेगा। एंड फोर्थ वाले में अगर आप देखोगे मार्केट ओपन हुआ, लेकिन मार्केट क्या हुआ, आपका अटेम्प्ट किया एंड बाउंस हुआ, एंड उसके बाद दोबारा बाउंस हुआ, एंड उसके बाद मार्केट रेंज हुआ, देन उसके बाद मार्केट ब्रेक भी हुआ, देन उसके बाद पुल बैक हुआ, तब जाके मार्केट डाउन आया, राइट। तो ये भी अगर आप देखो ये भी सपोर्ट को ही ब्रेक किया, ठीक है। तो ये चार टाइप का सपोर्ट लेवल होता है, अगर इनको आप सीख जाते हो तो इसके अलावा कोई भी सपोर्ट लेवल मार्केट में नहीं होता है, ठीक है। इसके अलावा कोई सपोर्ट लेवल मार्केट में नहीं होता दोस्तों। मैं इतने साल से डेटा रीडिंग कर रहा हूँ और हर एक चीज़ को मैं एक्सप्लेन किया हूँ, तो उससे आपको आइडिया लग जाए कि डेटा रीडिंग में कितना पावरफुल होता है। तो बात करते हैं सबसे पहले अपना सपोर्ट लेवल पर। तो यहाँ पर आप देखो जो मार्केट का ओपनिंग हुआ तेरह हज़ार दो सौ पर हुआ, एंड मार्केट क्या हुआ लगभग पंद्रह से बीस मिनट ऊपर रहा, देन उसी स्ट्राइक प्राइस को मार्केट ब्रेक हुआ। अब देखो सभी लोग को पता होता है कि जब मार्केट ओपन होता है जिस स्ट्राइक प्राइस है वही हमारा क्या होता है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल होता है, राइट। लेकिन माय डियर फ्रेंड्स समझो कि यहाँ पर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल होने के बावजूद भी मार्केट ब्रेक कर गया, ठीक है। रीजन मैं आपको समझाता हूँ कि काउंटर ट्रेड कैसे किया जाता है, कौन कर सकता है कौन नहीं कर सकता, ठीक है। तो डेटा में अगर आप देखोगे यहाँ पर देखो, जब भी मैं आपको बड़े प्लेयर की जिस वीडियो में अगर मैं कोई चीज़ बोल रहा हूँ बड़े प्लेयर, बड़े प्लेयर का मतलब होता है दोस्तों ओपन इंटरेस्ट। अगर मैं ये बोल रहा हूँ कि छोटा प्लेयर या रिटेल ट्रेडर तो उसका मतलब हुआ आपका चेंज हुआ है, राइट। तो आप लोग कंफ्यूजन में ना होना दोस्तों, तो ये आपका क्लियर होना चाहिए, राइट। तो ओपन इंटरेस्ट अगर आप देखोगे, ओपन इंटरेस्ट आप देखोगे किस स्ट्राइक पर शिफ्ट हो रहा है, तेरह हज़ार दो सौ। जो तेरह हज़ार दो सौ का सपोर्ट है पुट साइड से, उसी स्ट्राइक प्राइस पर ओपन इंटरेस्ट इंक्रीज हो, यानी बड़े प्लेयर इंक्रीज कर रहे हैं और वो वॉल्यूम के साथ इंक्रीज कर रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कोई भी ऑर्डर अगर वॉल्यूम के साथ अगर इंक्रीज हो रहा है, इसका मतलब क्या होता है, शॉर्ट बिल्डअप होता है दोस्तों। सभी लोग का आप लोग को पता है, राइट, हाँ है ना। यानी आपका price decrease and open interest increase and volume increase का मतलब यही हुआ ना, short buildup, right. Long buildup का मतलब ये हुआ कि price increase, open interest increase, volume, तो ये हुआ लॉन्ग बिल्डअप। सेम वही होता है, प्राइस डिक्रीज एंड आपका open interest increase and volume, तो इसका मतलब शॉर्ट बिल्डअप। तो शॉर्ट बिल्डअप आप ऐसे पता, तो शॉर्ट बिल्डअप मतलब ओपन इंटरेस्ट अगर इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पर आप नोटिस करोगे चेंज ओपन इंटरेस्ट, ठीक है, चेंज ओपन इंटरेस्ट यहाँ पर है, यहाँ पर आप देखो माइनस में, यहाँ पर चेंज ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा है, यहाँ पर आपका लगभग पाँच हज़ार, फोर थाउजेंड, आपका एट हंड्रेड है, यहाँ पर तीन हज़ार है, राइट। तो आप क्या समझ रहे हैं, ये है रिटेल ट्रेडर का ऑर्डर, यानी चेंज ओपन इंटरेस्ट। तो बड़े प्लेयर क्या करेंगे, इन्हीं का पैसा खाने के लिए वो क्या करते हैं, ब्रेक करते हैं। हमेशा पॉइंट रखना, कोई भी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल को ब्रेक करने के लिए हमको ओपन इंटरेस्ट की ज़रूरत होती है, वो भी वॉल्यूम के साथ। ऐसा नहीं कि ओपन इंटरेस्ट अगर यहाँ पर ज़्यादा है, वॉल्यूम यहाँ पर इंक्रीज नहीं हो रहा तो वो स्ट्रॉन्ग में काउंट नहीं होगा। और इसी को बोलते हैं शिफ्टिंग दोस्तों। ओके, अब देखो सपोर्ट लेवल इसलिए यहाँ पर ब्रेक हुआ क्योंकि ये सबसे ज़्यादा चेंज ओपन इंटरेस्ट यहाँ पर इंक्रीज हुआ है 7498 का। तो इसका मतलब ये है कि मैक्सिमम रिटेल ट्रेडर कहाँ पर है, यहाँ पर है। तो ईजी हो जाता है बड़े प्लेयर को यहाँ पर क्या हो ट्रैप करना या इनका स्टॉप लॉस खाना है, उस लिए से इनके ईजी हो जाता है, राइट। तो जब भी इस तरह का कोई भी सपोर्ट लेवल आपको मिले और कॉल साइड्स अगर वॉल्यूम के साथ ओपन इंटरेस्ट इंक्रीज हो रहा है, इसका मतलब वो सपोर्ट लेवल ब्रेक होने वाला है, वो सपोर्ट लेवल आपका फेल होने वाला है। आप देखोगे 13,200 स्ट्रॉन्ग सपोर्ट होने के बावजूद भी मार्केट कितना यहाँ पर, यहाँ पर देखो स्मूथली यहाँ पर कंटिन्यू यहाँ पर back to back red candle यानी कंटिन्यू मार्केट गिरा है और 12,900 तक मार्केट क्या हुआ आया है दोस्तों। ओके, तो ये रहा पहला टाइप वन जो सपोर्ट लेवल पे इस तरह से ट्रेड कर। तो इसमें आपको क्या समझ में आया कि कभी भी कोई भी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल होता है और मार्केट में से रिवर्सल सपोर्ट होता है तो उसको ब्रेक करने के लिए आपको क्या चाहिए, ओपन इंटरेस्ट एंड वॉल्यूम, तब जाके आप ट्रेड कर सकते हो। पॉइंट ये भी ध्यान रखना है कि चेंज ओपन इंटरेस्ट यहाँ पर ज़्यादा होना चाहिए। अगर चेंज, अब यहाँ पर देखो अगर चेंज ओपन इंटरेस्ट यहाँ पर ज़्यादा हो जाएगा तो फिर आपका ये फेल हो जाएगा दोस्तों। चेंज ओपन इंटरेस्ट का मतलब कि कंटिन्यूएशन मार्केट को इंक्रीज करना यानी आपका राइट, और ओपन इंटरेस्ट का मतलब है कि मार्केट को ऐसे अगर मार्केट आ रही है रोकना, मार्केट को ब्रेक करना, ये सब ओपन इंटरेस्ट का काम होता है। तो आपका एक चीज़ क्लियर होना चाहिए यहाँ पर। ओके, तो अब बात करते हैं सेकंड पर टाइप टू वाले में। देखो ये जो मार्केट में टाइप टू वाले में वगैरह देखो यहाँ पर ओपन है, मार्केट गैप डाउन खुला है, उसके बाद मार्केट क्या हुआ यहाँ पर डाउन है, देन उसके बाद मार्केट क्या हुआ अगेन ब्रेक किया। और ये भी ग्यारह अक्टूबर का है, इसके बारे में हमने डिटेल में वीडियो बनाई है एक हमने, राइट। तो यहाँ पर अपडेट भी आपको मिल जाएगा ग्यारह अक्टूबर वाला, अभी हाल ही में ये हुआ था, ग्यारह अक्टूबर फ्राइडे का ही हुआ था ये ट्रेड। तो सभी ट्रेड का जो भी चीज़ें मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ वो सारे ट्रेड यहाँ पर अपडेट हैं, तो आपको ये ना लगे कि कोई भी चीज़ मैं अपने मन से बता रहा हूँ, राइट। तो सारी चीज़ें हमने किया हुआ है, टेलीग्राम पे आपको सारी अपडेट मिल जाएंगे जितने भी ट्रेड को एक्सप्लेन कर रहा हूँ। ओके, तो यहाँ पर क्या है, ये support level market two times upper market reverse कर दिया, उसके बाद मार्केट स्मॉल रेंज के लिया और कंटिन्यू मार्केट फॉलो किया। अब देखो यहाँ पर अभी इस वाले में आप ऑब्जर्व करना कि क्यों ब्रेक हुआ था और इस वाले में ऑब्जर्व करोगे आप क्या ब्रेक हुआ। यहाँ पर देखो यहाँ पर आपका 51,300 किस स्ट्राइक प्राइस को ब्रेक कर रही है आप देखोगे 51,300, 51,300 को ब्रेक कर रही है मार्केट और डाउन साइड जाने की कोशिश कर रही है। तो यहाँ पर आप नोटिस करोगे डेटा में 51,300 पे यहाँ पर कोई ओपन इंटरेस्ट नहीं है, ठीक है, कोई ओपन इंटरेस्ट, जो बड़ा प्लेयर है वो यहाँ पर है और सेकंड जो बड़ा प्लेयर है वो यहाँ पर इन the market trade कर रही है 51,300 पे, राइट। तो ऐसे में क्या वॉल्यूम भी डाउन डायरेक्शन में शिफ्ट हो रहा है और जो बड़ा प्लेयर है वो 51,000, तो बीच में कोई भी बड़ा प्लेयर नहीं है। तो मार्केट में अगर शॉर्ट बिल्डअप क्रिएट हो रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ, कंटिन्यू मार्केट क्या करेगी, डाउन डायरेक्शन में चलना स्टार्ट होगी, राइट। कंटिन्यू मार्केट क्या है, डाउन डायरेक्शन में चलना स्टार्ट, क्योंकि एज ए मार्केट क्या हो रही है, ऐसे reversal trade हो रहा है, राइट। तो रिवर्सल में अगर कोई SPORT लेवल नहीं है तो मार्केट क्या करिए, वो ब्रेक कर जाएगी, ईजिली ब्रेक कर जाती है उस केस में, राइट। और वो मार्केट कहाँ पर जाके रुकेगी, 51,000, क्योंकि जो ओपन इंटरेस्ट है, जो बड़े प्लेयर की पोजीशन है वो यहाँ पर एक्टिव है, ठीक है। अपनी बड़े प्लेयर की पोजीशन कहाँ पर है, यहाँ पर एक्टिव है, राइट। तो यही पॉइंट अपने को ध्यान रखना है कि अगर आपका इस तरह से अगर आप reversal trade हो रहा है मार्केट में, कंटिन्यू आपका चेंज ओपन इंटरेस्ट इंक्रीज हो रहा है, और अगर कोई SUPPORT को मार्केट ब्रेक कर रही है, तो पॉइंट यही रखना है कि कोई भी यहाँ पर पुट साइड से कॉन्ट्रैक्ट ज़्यादा नहीं होना चाहिए। जैसा मैंने बताया कि मार्केट कहाँ पर जाकर रुके कि 51,000 पे, यहाँ पर आप देखोगे 51,000 पे ही मार्केट एग्जैक्टली आके रुका। ये आप देख सकते हो डेटा 51,000 पे क्या हुआ, आपका ओपन इंटरेस्ट था और वहीं पर जाके मार्केट रुक गया और वहीं से मार्केट क्या हुआ, रिवर्स हो गया, राइट। तो ये आपका टाइप टू का इसका तरीके का है ये कि इस तरह से आप ऐसे सेटअप पे आप ट्रेड के लिए प्लान कर सकते हो। डेटा बस ध्यान रखना है कि पुट साइड में कोई स्ट्रॉन्ग SUPPORT लेवल नहीं होना चाहिए। ये वॉल्यूम एग्जिट में काउंट होगा क्योंकि यहाँ पर मैं reversal trade हो रहा है, ठीक है। अभी तीसरा मैं आपको बताता हूँ कि तीसरे में कैसे हम लोग प्लान कर सकते हैं। अभी इसमें थोड़ी सी स्टोरी थोड़ा सा डिफरेंस है, थोड़ी स्टोरी इसमें डिफरेंस इसलिए है क्योंकि यहाँ से यहाँ ऑब्जर्व करोगे मार्केट में वन वे मार्केट में रिवर्सल हुआ है, कंटिन्यू क्या हुआ, मार्केट रिवर्सल हुआ। जब जब मार्केट इस आपका रेंज हुआ तब तक मार्केट में अच्छा मार्केट में रिवर्सल। इसका मतलब क्या हुआ कि चेंज ओपन इंटरेस्ट क्या है, अच्छा खासा इंक्रीज होंगे पुट साइड में। उसके बाद टॉप से मार्केट में सेलिंग किया और मार्केट का आया SUPPORT लेवल पे, यानी 51,700 पे। अब देखो सभी में जो स्टोरी है डेटा की वो अलग है, तो आपको बस पॉइंट को समझना है, की पॉइंट को, कि ब्रेक क्यों होता है। तो अगर आप यहाँ पर नोटिस करोगे एंड ये रहा डेटा, राइट। तो 51,000 आपका 700 पे आप देखोगे चेंज ओपन इंटरेस्ट वॉल्यूम के साथ काउंटर ट्रेड कर रहा है, काउंटर ट्रेड कर रहा है, राइट। काउंटर ट्रेड इसलिए कह रहा है क्योंकि मार्केट क्या है, डाउन आ रही है, ठीक है। इस पॉइंट से मार्केट यूँ गया है। अब देखो अगर चेंज ओपन इंटरेस्ट यहाँ पर इंक्रीज हो रहा है, इस पॉइंट पे इंक्रीज हो रहा है यानी 51,700 पे, तो ये चेंज ओपन इंटरेस्ट आपको पता है कि चेंज ओपन इंटरेस्ट सिर्फ कंटिन्यूएशन में काम करेगी, क्योंकि मार्केट में क्या अच्छी खासी यहाँ पर मार्केट में सेलिंग की जा रही है, मार्केट डाउन आ रही है, तो मार्केट क्या करेगी, जब सेल किया जा रहा है, शॉर्ट बिल्डअप किया जा रहा है, तो ऐसे में चेंज ओपन इंटरेस्ट आपका काम नहीं करेगा SUPPORT, जब तक आपका ओपन इंटरेस्ट के साथ नहीं होगा। तो ओपन इंटरेस्ट आपका कहाँ पर है, ओपन इंटरेस्ट आपका यहाँ पर है 51,500 पे, ना कि 51,700 पे। तो मार्केट SUPPORT जहाँ पर ले रही है 51,700 पे। तो ये चेंज ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा होने का मतलब यही हुआ कि आपका जो रिटेल ट्रेडर है वो काउंटर ट्रेड कर रहे हैं मार्केट में, यानी मार्केट डाउन आ रही है तो रिटेल ट्रेडर क्या सोच रहे हैं कि मार्केट यहाँ से मार्केट क्या है, ऐसे ये रहा, यहाँ से मार्केट गया है देन वापस आए। अब उनको ये लग रहा है कि यहाँ से मार्केट अगर अच्छी खासी मार्केट क्या ऊपर गई है, अगर इसी चार्ट में अगर आप मैं आपको दिखाऊं एंड ये वाली अगर सिचुएशन आप देख रहे हो, यहाँ पर रिटेल ट्रेडर का यही माइंडसेट है कि इतनी अच्छी खासी मार्केट ऊपर गई है तो ऐसे में हो सकता है कि मार्केट यहाँ से रिवर्स हो जाए। बहुत लोगों का काउंटर ट्रेड कर रहे होंगे यहाँ पर, इसी वजह से ये जो चेंज ओपन इंटरेस्ट आप देख रहे हो यहाँ पर, चेंज ओपन इंटरेस्ट ये सबसे ज़्यादा जो आपको दिखाई दे रहा है इसी वजह से दिखाई दे रहा है। और आपको पता है कि सपोर्ट लेवल पे चेंज ओपन इंटरेस्ट काम नहीं करेगा, ऐसे में फेल हो जाए, क्योंकि वो ओपन इंटरेस्ट आपका यहाँ पर 51,500 पे है। तो मार्केट में अगर आप देखोगे तो मार्केट कहाँ तक आया ये आप देखो 51,400 तक आया था। मैंने जो बताया था 51,500 तक आना चाहिए, लेकिन 51,400 सौ पॉइंट मार्केट और आया, ठीक है। तो इस तरह से आपको इस तरह के सेटअप पे आप प्लान कर सकते हो। हमेशा ध्यान रखना कि काउंटर ट्रेड करने के लिए चेंज ओपन इंटरेस्ट का आपका ज़्यादा होना ज़रूरी है, क्योंकि हमको इसी को ट्रैप करना होता है। तो बड़े प्लेयर को आपको, बड़े प्लेयर जब तक नहीं होंगे चेंज ओपन इंटरेस्ट के साथ तब तक वो मार्केट रुकेगी नहीं, यहाँ पर रुकेगी नहीं, राइट। तो यही चीज़ अपने को नोटिस करना है। अब यहाँ पर आप इस वाले में आप देखो इसमें क्या सीन हुआ है, market gap up gap down open के बाद मार्केट क्या ऊपर गया, देन उसके बाद मार्केट ब्रेक किया, लेकिन ये ब्रेक होने के बाद मार्केट क्या हुआ, रेंज हुआ, फिर जाके मार्केट चलना स्टार्ट हुआ, ठीक है, रेंज हुआ फिर जाके चलना स्टार्ट हुआ। अब देखो जितने भी मैं आपको दिखा रहा हूँ ये सारे सेटअप सब में अलग स्टोरी है, डेटा कैसे चेंज हो रहा है, कैसे डेटा में बदलाव हो रहे हैं, राइट। इस चीज़ को आपको समझना पड़ेगा कि कब आपको करेक्ट एंट्री मिलेगी, कब आपको करेक्ट एंट्री नहीं मिलेगी, ओके। इसी वजह से मैक्सिमम लोग option chain data रीड नहीं कर पाते, क्योंकि वो एक ही सेटअप पे काम कर रहे होते हैं, जिसके वजह से वो फेल हो जाते हैं। लेकिन मेरा जो मैं तो मेरा जो तरीका वो बिल्कुल डिफरेंस है, ओके, बिल्कुल मतलब डिफरेंट है आप सबसे, राइट, क्योंकि मैं डेटा रीडिंग का जो मेरा तरीका वो मेथड बिल्कुल अलग है, राइट। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे चेंज ओपन इंटरेस्ट सबसे ज़्यादा है। जैसा मैंने बताया कि अगर कोई सपोर्ट लेवल पे चेंज ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा है तो वो काउंटर ट्रेड करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि वॉल्यूम भी इंक्रीज हो रहा है। अब देखो जो ओपन इंटरेस्ट है वो शिफ्टिंग कहाँ पर हो रही है, 52,000 पे, ठीक। लेकिन नोटिस करने वाली बात यहाँ पर है कि सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट है वो आपका 52,300 पे है, जहाँ पर मार्केट का सपोर्ट लेवल है, ठीक है। ये क्या है 52,300 पर, तो ये क्या है मार्केट का सपोर्ट लेवल है। और सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट है पुट साइड से वो यहीं पर है। तो अभी आपको क्या समझ में आ रहा है कि देखो जब भी कोई ओपन इंटरेस्ट एक्टिव होता है चेंज वाई के साथ, चेंज वाई के साथ, क्योंकि वॉल्यूम भी इंक्रीज हो रहा है, राइट। तो चेंज वाई के साथ अगर कोई चेंज वाई के साथ अगर ओपन इंटरेस्ट एक्टिव है और वो भी वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, तो ऐसे में ये जो ब्रेक होता है ना ये फेल हो जाएगा। ऐसे में आपका ये ब्रेकआउट फेल हो जाएगा दोस्तों। जब तक आपका ओपन इंटरेस्ट शिफ्ट होना स्टार्ट ना हो जाए तब तक आप ट्रेड नहीं कर सकते हो, ठीक, या तो ओपन इंटरेस्ट था हो ही ना, राइट, या तो ओपन इंटरेस्ट ना हो, वॉल्यूम भी ना हो, राइट। अगर सिर्फ वॉल्यूम हो तो भी ट्रेड कर सकते हो, अगर ये आपका चेंज वाई हो तो भी आप कर सकते हो, लेकिन अगर ओपन इंटरेस्ट है वो भी आपका सबसे ज़्यादा है, तो ऐसे में आपको शिफ्टिंग चाहिए। जब तक मार्केट यहाँ से इस पॉइंट से इस पॉइंट पे नहीं आएगी, डाउन नहीं शिफ्ट होगा, तब तक ट्रेड करना यहाँ पर आपके खतरे से खाली नहीं है, राइट। तो आपको क्या करना है, ट्रेड नहीं करना है ऐसे में, जब तक आपका क्या, आपको इस तरह का शिफ्टिंग ना मिल जाए। सेकंड वैल्यू 98,000, 94,000, ऑलमोस्ट यहाँ पर आपका ninety, ninety four percent market shift हुआ। अब मार्केट अगर इसको ब्रेक करती है 300 को, तो मार्केट कहाँ तक जानी चाहिए, 52,000 तक जानी चाहिए। मैं इस टाइम का डेटा बता रहा हूँ जब ब्रेक हुआ था ग्यारह बज के, राइट। तो 52,000 तक गया। जब मार्केट यहाँ पर आई होगी तो यहाँ की मार्केट आउट डाउन शिफ्ट हुआ होगा, जिसको से मार्केट आउट डाउन होएगा। लेकिन आपके पास कंफर्मेशन के लिए जब आप यहाँ पर ट्रेड करोगे तब आपके पास यहाँ पर क्या होगा, ओपन इंटरेस्ट आपका SUPPORT लेवल पे ज़्यादा होगा, राइट। ओपन इंटरेस्ट क्या होगा आपका SUPPORT लेवल पे ज़्यादा होगा, और अगर वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है तब तो मार्केट रुक ही जाएगी, तब मार्केट ब्रेक नहीं होगी डायरेक्टली। तो हमेशा की पॉइंट क्या ध्यान रखना है कि अगर सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है यहाँ पर, सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट और वॉल्यूम के साथ इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर ये जो वॉल्यूम अगर इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि यहाँ का वॉल्यूम यहाँ पर शिफ्ट हो रहा है, ये क्या हो जाएगा, एटीएम काउंट होगा। चेंज ओपन इंटरेस्ट में कॉन्ट्रैक्ट जो इंक्रीज होगा वो भी ओपन इंटरेस्ट के साथ है, तो ऐसे में आपका क्या होगा, लॉन्ग बिल्डअप भी क्रिएट होगा ना साथ में, आप समझ रहे हो, लॉन्ग बिल्डअप भी क्रिएट होगा। अगर यही वॉल्यूम, ये वाला जो ज़्यादा वाला वॉल्यूम है, अगर यहाँ पर होता है तब इस केस में मार्केट डायरेक्ट ब्रेक कर जाती है डाउन साइड के लिए, ओके। तब इस केस में मार्केट डायरेक्ट क्यों, अभी देखो जो पहला वाला हमने बताया था सेम यही सीजन था ना, ये अब देखो पहला वाला जो सीजन था कि ये स्ट्रॉन्ग था, लेकिन क्या होता आपका कॉल साइड से कंटिन्यू शिफ्टिंग हो रहा था, तब जाके मार्केट ये डायरेक्ट ब्रेक कर गया था। लेकिन जो अभी हम देख रहे हैं इसमें क्या है, इसमें आपकी स्टोरी जो है वो अलग है, इसमें इसकी स्टोरी क्या है वो अलग है दोस्तों, राइट। यहाँ पर वॉल्यूम शिफ्ट हो रहा है, लेकिन ये फर्स्ट वैल्यू और ये वैल्यू शिफ्ट हो रही है यहाँ पर, इसी वजह से मार्केट में आपको थोड़ा सा आपको टाइम लेगा मार्केट को, जब तक ये शिफ्ट नहीं हो जाती है ओपन इंटरेस्ट तब तक मार्केट में क्या होगा, रेंज होगा आपके पास, राइट। तब तक मार्केट में क्या हो रहा है, और यही रेंज जैसे टूटता है आप ट्रेड के लिए प्लान कर सकते हो, क्योंकि आपके डेटा जो होता है कंफर्म हो चुका होता है। तो आपको साथ में जब ये रेंज ब्रेक होगा आपको चेक करना है कि आपका ये शिफ्टिंग हुआ है कि नहीं। अगर शिफ्टिंग नहीं हुआ है तो ये रोज रेंज जो ब्रेक हो रहा है डाउन साइड के लिए आप ट्रेड नहीं करोगे, ये मार्केट रिवर्स हो जाएगी और आपका ब्रेकआउट दोस्तों आपका फेल हो जाएगा, ओके। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया कि किस तरह से आपको प्लानिंग करना चाहिए। अब मैं आपको यहाँ पर लास्ट वाला आप बताता हूँ कि लास्ट वाला कैसे प्लान किया। अब यहाँ पर आप नोटिस करोगे अच्छा खासा मार्केट में शॉर्ट बिल्डअप हुआ होगा, राइट। जाहिर सी बात है मार्केट में अच्छा खासा शॉर्ट बिल्डअप हुआ। देन मार्केट क्या हुआ, एक SUPPORT में मैं एक स्ट्राइक प्राइस के पास आके मार्केट रुकता है, 53,200 के पास मार्केट रुकता है।
अब इस रेंज में दो सिचुएशन होती है, ऐसे रेंज बहुत बार बुलिश चले जाते हैं और बहुत बार बेरिश चले जाते हैं। लेकिन जब आपको पता होगा कि बेरिश के लिए डेटा क्या होगा तो आपके आपके अंदर दोस्तों कॉन्फिडेंट भी आएगा, कॉन्फिडेंस भी आएगा कि चलो हमको ट्रेड करना चाहिए, डाउन डायरेक्शन में हमको प्लान करना चाहिए, राइट। आपके पास डेटा अगर पता होगा तो इसी वजह से मैं कहता हूँ कि डेटा पे ज़्यादा फोकस करो, उससे क्लियरिटी आपको साफ साफ दिखाई देता है कि क्या करना है क्या नहीं करना है। एंड उसके बाद अगर यहाँ पर आप नोटिस करोगे इस स्ट्राइक प्राइस को आप ध्यान देना 53,200 को क्यों ब्रेक करना चाहिए। एंड यहाँ पर आप देखो 52,000 आपका 53,200 पे, सॉरी 53,200 पे इसलिए ब्रेक करना चाहिए क्योंकि जो फर्स्ट वैल्यू है, जो सबसे ज़्यादा वैल्यू है 53,000 पे, राइट, ये है आपका शिफ्टिंग। अब देखो पॉइंट ये है, मार्केट डाउन आया है देन रेंज हो रहा है, ठीक, और मार्केट ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है डाउन साइड, लेकिन जो स्ट्रॉन्ग वैल्यू है यानी स्ट्रॉन्ग ओ आपका वो वॉल्यूम, स्ट्रॉन्ग ओपन इंटरेस्ट, वो यहाँ पर नहीं है, उसके नीचे है, ठीक है। अब चेंज ओपन इंटरेस्ट यहाँ पर सबसे ज़्यादा है तो यहाँ पर क्या होगा, लॉन्ग बिल्डअप क्रिएट होगा, ठीक है, लॉन्ग बिल्डअप क्रिएट होगा, प्लस ओपन इंटरेस्ट भी इंक्रीज हो रहा है वॉल्यूम के साथ। तो ऐसे में मार्केट में क्या होगी, जैसा मैंने बताया कि काउंटर ट्रेड कर रहे हैं, यानी मार्केट डाउन आया, अब इस पॉइंट पे क्या होगा, काउंटर ट्रेड होगा। अगर वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है ओपन इंटरेस्ट के साथ, चेंज ओपन इंटरेस्ट भी इंक्रीज है, तो मतलब मार्केट में क्या होगा, काउंटर ट्रेड होगा, लेकिन कब तक होगा, है ना। लॉन्ग बिल्डअप अगर आप ट्रेड क्रिएट आपका ट्रेड कर रहे हो, मतलब क्रिएट कर रहे हो, तो कब तक करोगे, जब तक क्या होगा, जब तक ये चेंज ओपन इंटरेस्ट यहाँ पर है तब ही तक करोगे, राइट। उसके बाद मार्केट में क्या होता है, चेंज ओपन इंटरेस्ट ये हटना स्टार्ट हो जाता है, यानी आपका क्या होता है, ये इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है इस साइड। 95,000 का चेंज ओपन इंटरेस्ट यहाँ पर 1 लाख का है, राइट, ज़्यादा फर्क नहीं है। तो चेंज ओपन इंटरेस्ट जैसे यहाँ पर इंक्रीज हुआ उसके बाद क्या होगा, मार्केट क्या होगी, ब्रेक कर जाएगी और कम से कम मार्केट 53,000 तक जाएगी जाएगी, राइट, 53,000 कम से कम मार्केट जाएगी। और मार्केट आप देखो 53,000 तक आया, बाकी और थोड़ा बहुत 100 पॉइंट तक आया है, लेकिन उसके बाद यहाँ से जब मार्केट ब्रेक किया तो 53,000 तक ही मार्केट आया, ठीक है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, हर एक सपोर्ट ब्रेकआउट पे आप प्लान कर सकते हो। आई होप आपको ये पूरा एनालिसिस समझ में आ गया हो कि कैसे इस तरह के ट्रेड पे करना चाहिए। तो ये जो चार टाइप पांच टाइप का मैंने आपको सपोर्ट लेवल बताया दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप सिर्फ बेसिक तरीके से ट्रेड करोगे तो फिर आप ट्रेड नहीं कर पाओगे दोस्तों। बाकी अगर डिटेल में इन डेप्थ में अगर आपको सीखना है, OI data masterclass आप ज्वाइन कर सकते हो। आपको ये है डिटेल्स है। और New Batch स्टार्ट होगी, ये 12 अक्टूबर वाला अभी बैच आपका, मतलब आपको 12 अक्टूबर वाला जो बैच है वो अभी कल स्टार्ट होगा, राइट। आज भी नहीं होगा, 13 या 14 तारीख, आज 13 तारीख है, 14 तारीख को स्टार्ट होगा। इसमें 9 बजे स्टार्टिंग होगा, 12 लोगों का सिर्फ यहाँ पर ऐड किया जाएगा। बाकी ये फीस वगैरह हमने कम किया ताकि सब लोग सीख पाएँ और डेटाबेस पे ट्रेड कर पाएँ। अगर आपको इंटरेस्टेड है तो ये व्हाट्सअप नंबर दिया गया, आप डिटेल आप ले सकते हो और आप ज्वाइन कर सकते हो। Thank you so much friends, and video पसंद है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर ना चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाकी टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जरूर ज्वाइन कीजिएगा ताकि लाइव मार्केट में आपको यहाँ पर सीखने को मिले कि डेटाबेस पे कैसे ट्रेड को प्लान।